हम अक्सर सुनते हैं कि किसी व्यक्ति के अकाउंट से कुछ पैसे चुरा लिए गए व किसी के खाते से कुछ पैसे गायब कर दिए गए, लेकिन हमें हमेशा यह प्रश्न जरूर आता है कि कैसे कोई व्यक्ति किसी को पागल बनाकर उसके अकाउंट से पैसे चुरा सकता है। आज हम आपको एक ऐसी ही खबर बताने जा रहे हैं जो कि उत्तर प्रदेश के हाशिमपुरा क्षेत्र की है, जहां एक व्यक्ति के अकाउंट से एक लाख नब्बे हजार रुपये हैकिंग के माध्यम से चुरा लिए गए। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati Media. हाशिमपुरा शहर की मस्जिद के एक व्यक्ति ने दस रुपए का रिचार्ज करने के चक्कर में एक लाख नब्बे हजार रुपए गंवा दिए। कस्टमर केयर का नंबर सर्च करने के प्रयास में कॉल जालसाजों के पास पहुंच गई। उन्होंने दो एप्लीकेशन डाउनलोड कराकर पूरा बैंक खाली कर दिया। पूरे मामले में साइबर क्राइम सेल ने जांच शुरू कर दी है। मामला ऐसा है कि हाशिमपुरा स्थित काली मस्जिद के इमाम मोहम्मद उबैर ने बताया कि 3 सितंबर को उन्होंने मोबाइल का रिचार्ज google pay से किया। रिचार्ज ना होने पर उन्होंने गूगल पर टेलीकॉम कंपनी का कस्टमर केयर नंबर सर्च किया। नंबर पर बातचीत शुरू हुई। उसने 10 दिन में पैसा रिफंड होने की बात कही। उसके बाद 4 सितंबर को इमाम के पास एक कॉल आई। कॉल करने वाले ने खुद को कंपनी के नोएडा ऑफिस से बताया। पैसा रिफंड की प्रक्रिया कराने की बात कही। इस एवज में उसने इमाम से 10 रुपए का रिचार्ज कराया। इसके बाद उसने एक एप्लीकेशन डाउनलोड कराई, फिर google pay ऑन कराया। इमाम ने google pay में एक खाता संख्या दर्ज कराया। उन्हों उसके बाद इमाम के मोबाइल पर एक ओटीपी आया। ओटीपी शेयर करते ही उसके खाते से बीस हजार एक सौ पचानवे रुपये कट गए। कॉल करने वाले ने कहा कि पैसे रिफंड होने के लिए दिक्कत आ रही है। ऐसा कहकर उसने बैंक खाते की एक और एप्लीकेशन डाउनलोड कराई। इस तरह उसने दोनों खातों में से एक लाख नब्बे हजार रुपये निकाल लिए। अब यह नंबर स्विच ऑफ है। इस मामले में सिविल लाइन थाना और साइबर सेल ने शिकायत की गई है। दरअसल गूगल सर्च इंजन में कस्टमर केयर के बजाय जालसाजों के नंबर दर्ज थे। इसकी वजह से वे ठगी का शिकार हो गए। ऐसे ही कुछ खबरें अक्सर आती रहती हैं। हमारे पास कुछ समय पहले भी एक ऐसी ही पेटीएम की तरफ से कुछ Hackers ने एक व्यक्ति के अकाउंट से कुछ पैसे चुरा लिए थे। उन्होंने पहले मेल आईडी पर एक लिंक भेजा और फिर लिंक पर क्लिक करने को कहा। जैसे ही उस व्यक्ति ने उस लिंक पर क्लिक किया, वैसे ही उस व्यक्ति के डिवाइस का पूरा डाटा Hackers के पास चला गया, जिससे उस, उन्होंने उस व्यक्ति के अकाउंट से काफ़ी पैसे चुरा लिए थे। आप सभी से अनुरोध है कि आप सब इन Hackers की बातों में ना आएं व समझदारी से काम करें।
धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए Pragati Media को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।